हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि एक फैशन मॉडल अपनी फ्री वेबसाइट कैसे बना सकते हैं सबसे पहले आपको गूगल पर सर्च करना है वैसे तो आप बहुत सारे आपको ऑप्शन मिल जाते हैं जो आप फ्री पर क्लिक कर लिए तो यहां पर क्या है जो भी आपको SUR4HML, USAGist, वेबसाइट है वह सारी आपके देख जाते हैं जैसे आप यहां पर देख सकते हैं कि बिजिनस वेबसाइट के लिए यही सही है नॉमली यही सही है तो अगर मान लीजे किसी वेबसाइट का प्रिव्यू लेना चाहते हैं कि वह वेबसाइट आप वह कैसी दिख सकते हो तो जैसे मैंने live preview पे click किया तो यहां पर आप देख सकते हो उसका जो live preview में वो check कर सकता हूँ so live preview के अंदर यहां पर देखिए home about services work blog pages like contact and all like काफी सारी information दी गई है और यह काफी like काफी हद तक professional looking website है तो अगर मान लीजे आपको इसको लेकि पर इसको प्रॉपली open करना है एक new tab में और यहां पर अपनी mail id आपको डाल देनी है जो भी आपकी mail id है तो अभी अगर मैं यह वाली mail id डाल देता हूं और मैं इसको send link send करता हूं तो मेरी mail id को पर एक link जा चुका है तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो कि जो भी हमने link क्रेट किया था उसका link यहां पर आ चुका है download link तो हम सिंपल इस पर download पर click करेंगे और हमारा जो download है वो start हो जाएगा अभी यहां पर देखिए यह download should start in three two one if not then we can click here तो यहां पर हमारा download start हो चुका है तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं जो भी हमने download किया था हो यहां पर download हो चुका है सो सबसे पहले हम क्या करेंगे इसको हम extract कर लेंगे तो हम extract files करते हैं तो हमने उसको extract कर लिया इसके लिए आप 7Gip download कर सकते हैं या फिर आप बहुत सारे और software download कर सकते हैं जो कि जिप को extract करते हैं सो extract करने के बाद जब आप इसे open करेंगे तो यहां पर आपको सारी के सारी files दिख जाएंगी तो यह जो इसे about us, blog page, contact page, element, index page, main page, services, single blog, work तो सारे के सारे pages आपको दिए गए हैं तो दोस्तों एक बाद जो आपके सारी के सारी files आपने हैं पर download कर लिया इसको extract कर लिया इसके बाद जिस software की आपको ज़रूत पड़ती है इनको edit करने के लिए उसे हम कहते है notepad++ आप इसको अप सर्च कीज़े डारेक्टली गूगल पर और आप इससे download कर सकते हैं तो download करने के बाद इसका use कैसे करते हैं मैं वह एक बार आपको बता जिता हूँ जैसे दिखिए मैं बात करता हूँ index file की तो आपको इसको right click करना है edit with notepad++ आपने इसको edit पर click किया तो सबसे पहले अगर जो हमारे लिए सबसे main main चीज़े होती है जो मैं आपको बताता हूँ this is my website और इसे हमने save कर दिया अभी अगर आप जाने के बाद आप इस page को refresh करते हैं refresh करने बाद देख सकते हैं आप this is my website यहां पर लिखके आ गया तो इसी तरीके से क्या होता है इसको आप किसी भी level तक edit कर सकते हैं अभी जो और कुछ important चीज़े हैं जो edit करने के लायक होती है मोग एक बार आपको बता जिता हूँ जैसे देखी यह आपका home page जैसे index.html about services work blog तो अगर आपको किसी particular section को hide करना है जैसे कि महालिगे आप यहां पर चाहते हैं कि आपको यहां पर blog नहीं दिखाना है पेजस नहीं दिखाना है और यहांपर elements के पार यहां पर इस चीज को बंग करेंगे बस तो फ्रेंड इतना सा आपको यह मेंट चीज शार्टिंग में और इस तरीखेस आप एंड में करेंगे तो अभी आप जो पीज को रिफॉर्ष करेंगे यह देखिए तो यहां से हमारा पेजेस गायब हो गया तो इसी तरीके से आप कुछ भी hide कर से तो hide करने का code हो काफी simple है बाकि जो main main black black में आप यहां से name change कर सकते हैं जो भी आप चाहते हैं अब बात आते हैं जो main content change करने की होती है so content change करने में जैसे यहां पर हो गया यहां पर लिखा business like energy via robust strategies विन जीस, तो यहां पर कया अगर आप वो कुछ भी और लिखना है यहां पर जो भी अपने हिसाब से लिख सकते हैं, जैसे मैं बोलता हूँ, this is my website, okay, and इसे, चले इसे यहां पर ले रेते हैं, and my ways, so जैसे आप इसे ऋसे सेव करेंगे, आप यहां पर देख सकते हैं, इसको refresh क करके this is my website and my website तो दोस्तों अभी तक आपने यह देख लिया कि आपको content कैसे change करना है तो इस तरीके साब कोई भी content आप simple अपनी फाइल में जाएंगे जो आपको जैसे index में change करना है कि इस particular file में change करना है आप वहाँ पे करेंगे और आप उसको edit कर लेंगे तो इस simple तरीके से आप उसे change कर सकते हैं अभी मैं आपको बताता हूं कि अगर आपको image change करने है तो images क्या है अभी जैसे मैं this image की बात करता हूं कि मानली जब यह वाली image change करनी है एक पता करना पड़ेगा कि यह image कहाँ पर है और जो उसकी अलाबा जो और आपको image replace करनी है वह भी आपको वहाँ पर रखनी पड़ेगी और किस particular name से है क्योंकि स्वाइब से आपको हम पर change करना पड़ेगा आप इसको simple right click करके inspect कर सकते हैं आप उस पर click करेंगे तो click वह hero slash img.jpg तो अभी अगर मैं आपको यहाँ पर जाकर दिखाता हूं आप यह देखिए assets में जाएंगे assets के बाद यहाँ पर लिखा img फिर hero so assets में जाने बाद img then hero अभी hero यह रहा and then यहाँ पर देख सकते हैं hero slash img यह सेम फोटो है जो लगी हुई है और वही चीज आप यहाँ पर home page पर देख सकते हैं तो अभी मान लिजे आपको इसको change करना है और इसको change करना है किसी और photo के साथ तो इसी के साथ आप यह देखिए यहाँ पर एक और photo जिसका नेम है hero slash img2 तो हम बस क्या करेंगे यहाँ पर इदर से देखिए hero slash img और इसका गेंपर टू लगा देंगे क्योंकि हम आप और एक photo है तो अभी अगर आप इस page को refresh करेंगे मैं refresh करता हूँ आप यह देखिए photo हमारी change हो गई तो इस तरीके से आप हम पर कोई और photo भी डाल सकते हैं किसी भी particular profession की जिस profession में आप हैं जिसका website बना रहे हैं और उसी के साथ क्या होगा आपका हमारे पास जो particular photos है वो update हो जाएंगी तो दोस्तो इस तरीके से आप पूरी की पूरी website अपना time लागे पूरा का पूरा change कर सकते हैं images change कर सकते हैं content change कर सकते हैं और वो सब कुछ आप अपने हिसाब से कर सकते हैं और इसको change करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है देखिए जो भी यहाँ पर content होता है वो सारा का सारा dark black में आपको दिख जाता है और जो images होती है images अपने exact बात के साथ आपको दिख जाती है जो कि .jpg या .png format में होती हैं तो इस तरीके से आप पूरा का पूरा content change कर सकते हैं modify कर सकते हैं और अपने हिसाब से उसको save कर सकते हैं तो एक बार आपने इस सारा कर लिया तो उसकी बाद को क्या करना है मां वह आपको बताता हूं अभी एक बार जैसे आपने सब कुछ कर लिया तो आप क्या करेंगे आप फिर से अपना मार पर जैसे कि मान लिजे यह पूरा है ठीक है folder तो आप इस पूरे folder कंट्रोल के then right click कर कि आप इसको वह पर जिप बना लीजे तो जैसे मान लीजे मैंने इसको जिप में convert कर दिया सो मिल पास यह जिप folder हो गया अब इसका आप क्या करेंगे अब इसको आप जो आपने server purchase किया है आप उसके cPanel में जाके बस इसको आप extract कर देंगे कुछ और नहीं करना आपको जश्ट आपको extract करना है तो दोस्तों जब आपने cPanel में login करते हैं जो भी आप purchase करते हैं चाहिए आप कहीं से भी purchase करें चाहिए hosting राजा से गोड़ेडी से या फिर भी होस्ते कहीं से भी सो login करने के बाद आपका cPanel कुछ आपको ऐसा दिखता है तो जो आपका वापर जो main होता है यहां पर आपको सबसे पहले management करने की जरूरत होती है जैसे कि यह भी हमारा domain है तो यहां पर क्या है यह जो आपके records होते हैं जो name servers होते हैं इन name servers को आपको अपने hosting में जाने की बाद अपडेट करना होता है तो जब आपने hosting में जाके ये अपडेट करते हैं तब आपका जो domain होता है वो आपके server पे आ जाता है ज्यादा कुछ नहीं करना होता जो आपके server की IP address है आप उस IP address को और जो हमारे पास आपका ये है means जो आपका मापस name servers है आप उन name servers को simply डालते हैं औ अनिग बाद आप launch file manager पर click करते हैं तो यहां पर क्या जब आप file manager के अंदर जाते हैं तो आपको कुछ अलगल specific चीज़े provide की जाती है जैसे कि जो भी आपकी पूरी website होती है वो हमेशे आपकी public slash html के अंदर होती है तो public slash html जब आप open करते हैं तो यहां पर जो भी आपक website का full content है तो यह जैसे अभी हमारी website का full content है यहां पर पढ़ा हुआ है तो इसको जैसी है आप change करते हैं तो वो सारी चीज़े automatically manage हो जाती है तो दोस्तों जो आप सबको delete कर देते हैं तो यहां पर आप देख रहे हैं कि यह कुछ भी यहां पर नहीं है तो अगर अभी आप website क एसे करेंगे और इसको open करेंगे तो आपको यहां पर से अभी testing page दिखेगा उसके लाब कुछ नहीं दिखेगा क्यों क्यों कि यहां पर कुछ ही नहीं तो अभी हमें काम करेंगे अभी हमने जो हमने अभी create की थी files तो हम क्या करेंगे उसको यहां पर जाके हम उसे upload कर देते पहले तो हमने क्लिक किया अब हमने किसमे रखी थी हैं यह हमारा फोल्डर था और हमने जो जिप बनाया था यह हमारा जिप फोल्डर है जो हमने changes के साथ बनाया था तो उसको आपने upload कर देना है तो एक बार आपका upload successful हो जाएगा आप वापीस आएंगे आप उसको reload पे क्ल content आगया सारा और अगर अभी मैं अपनी website जो हमारी website थी coding loans अगर मैं उसको भी refresh करूँगा तो सेम चीज आगे जो भी हमने वहाँ पर create की थी था website अभी यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर लिखा this is my website जो हमने content में changes किये थे और जो भी हमारे जो other files है photos है images है वो सारी स आ चुकी है तो दोस्तो इतना simple होता है proper website को बनाना और उसको launch करना में जो आपको time लगाना होता है वो इस content पर लगाना होता है आप content अपने हिजाब से add, edit, delete कर सकते हैं और एक बार आप content और images आपके हिसाब से हो गए process बहुत simple है आपको बस अपने server में आने के बाद अप को बस वहाँ पर डालना है और आपकी website launch हो जाती है तो दोस्तो अगर आप start करना चाहते है खुद की website इस तरीके से आप अपनी website बना सकते हैं बाकि अगर आपको हमारी को help चाहिए से आपको dynamic website चाहिए तो आप में contact कर सकते हैं या फिर आपको hosting selected को help चाहिए आपको अपनी website के लिए hosting space lowest cost में चाहिए तो आप हमें contact कर सकते हैं we can help you in all the possible ways